Welcome back students. आज हम अपनी plus two class English elective के novel pride and prejudice, जिसको के jane austen ने लिखा हुआ है, उस novel के सेकंड chapter की कॉम्प्रिहेंसिव explanation विद analysis हम कवर करेंगे। इसी वीडियो में मैंने इस chapter टू के टेक्स्ट के ऊपर बना हुआ एक quiz भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मैं आपको अपील करूँगा कि इस टेक्स्ट को समझ के आप ये वाला quiz ज़रूर सबमिट करें और अपनी एग्ज़ामिनेशन की भी तैयारी करें और साथ ही साथ आपकी novel की भी अच्छी समझ आपको आएगी। ये वीडियो इस novel की सीरीज़ का हमारा सेकंड वीडियो होगा। स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं ऑलरेडी इस novel की स्टडी स्टार्ट करवा चुका हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैंने इसके फर्स्ट पार्ट में इसके फर्स्ट chapter को डिस्कस किया है और इस chapter के टेक्स्ट को डिस्कस करते हुए जितने भी इम्पोर्टेंट वर्ड्स, फ्रेजेस या फ्रेजल वर्ब्स आई हैं, मैंने उनको साथ ही साथ आपको समझाया है और एक्सप्लेन किया है। उम्मीद है बच्चों कि आपको ये सारा टेक्स्ट अच्छी तरह समझ आया होगा। अगर आपका ये वीडियो मिस हुआ है तो मैं आपको वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर पे इस वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसको क्लिक करके आप सीधा इस वीडियो पे पहुँच सकते हैं और जो आपका फर्स्ट पार्ट मिस हुआ है आप उसको कवर कर सकते हैं।
Love learning to lead at Deepak Sood Notes.
तो हमारा सेकंड chapter है कि Mister Bennet was among the earliest of those who waited on Mister Bingley. जैसा कि हमने chapter वन में पढ़ा था कि मिसेस बेनेट ने बहुत ज़ोर लगा के अपने हस्बैंड मिस्टर बेनेट को कहा था कि वो मिस्टर बिंगले जो कि उनके पड़ोस में नए रहने के लिए नेदरफील्ड पार्क में आए हैं, उनको वो मिलने जाएं। और हमने ये भी पढ़ा था कि मिस्टर बेनेट ना नुकर कर रहे थे, वो नहीं जाना चाहते थे। लेकिन आपको मैंने उस chapter के एंड में बताया था कि Mister Bennet was like a caprice. तो कैप्रिस एक ऐसा पर्सन होता है जो कहता कुछ है और करता कुछ है। तो सेम वही बात मिस्टर बेनेट ने की है जी। तो मिस्टर बेनेट जब मिस्टर बिंगले को मिलने गए तो वो उनको मिलने वाले पर्सन में सबसे पहले थे। He was among the earliest. He had always intended to visit him. वो हमेशा उसको मिलने जाना चाहते थे। यहाँ पे इंटेंडेड शब्द का मतलब है बच्चों वांटेड। वो हमेशा चाहते थे मिस्टर बिंगले को मिलना, हालांकि वो मिसेस बेनेट को पूरी तरह टीज कर रहे थे कि मेरे पास समय नहीं है, मैं तो तब जाऊंगा अगर बीस यंग पर्सन्स विद फॉर्च्यून ऐसे पर्सन्स रहने आए तब मैं जाऊंगा, लेकिन वो अंदर से हमेशा जाना चाहते थे। Though to the last always assuring his wife that he should not go. हालांकि वो अपनी वाइफ मिसेस बेनेट को ये कहते रहे, ये अश्योर करते रहे। अश्योर का मतलब होता है बच्चों टू बी सर्टन, कि वो उनको यकीन दिलाते रहे कि मैं तो नहीं जाऊंगा।
And till the evening after the visit was paid she had no knowledge of it. और शाम तक जब मिस्टर बेनेट मिस्टर बिंगले को जाकर मिल आए, तो यहाँ पे शी का मतलब मिसिस बेनेट से है, तो उनको मिस्टर बेनेट की इस विजिट के बारे में कोई नॉलेज नहीं थी, कुछ पता नहीं था कि मेरे husband mister Bennet mister Bingley को जाकर मिलाए हैं। It was then disclosed in the following manner. तो उनकी विजिट के बारे में बताया गया, डिस्क्लोज किया गया कि वो कैसे मिलकर आए हैं, लेकिन उसके बारे में हमें chapter टू सारा पढ़ने के बाद पता चलेगा कि मिस्टर बेनेट ने अपनी इस विजिट के बारे में कैसे डिस्क्लोज किया अपनी फैमिली को। Observing his second daughter employed in trimming a hat, he suddenly addressed her with. तो जब वो वापस आए मिस्टर बेनेट, तो वो क्या देखते हैं कि उनकी जो सेकंड डॉटर है, दूसरे नंबर वाली जो उनकी लड़की है, वो एक हैट को ट्रिम कर रही है। एम्प्लॉय का मतलब वो काम में लगी हुई है, ट्रिमिंग का मतलब यहाँ पे है बच्चों डेकोरेटिंग, कि वो एक हैट को डेकोरेट कर रही है, उसके ऊपर कुछ सिलाई कढ़ाई का काम कर रही है। तो बच्चों मैं बताना चाहूँगा कि उन दिनों जो लड़कियाँ होती थीं वो अपने फ्री टाइम में इस तरह की ट्रिमिंग का, डेकोरेटिंग का काम करती थी। तो उन्होंने उसको एकदम बुलाया, कैसे कि I hope mister Bingley will like it Lizzy, कि लिजी मुझे लगता है कि मिस्टर बिंगले इसको बहुत पसंद करेंगे। इट का मतलब यहाँ पे उसी हैट से है जिस हैट को वो लड़की ट्रिम कर रही है। यहाँ पे हमें यह भी पता चला है कि वो लड़की कौन है, लिजी। लिजी की बात chapter वन में भी आई थी जब मिस्टर बेनेट ने मिसिस बेनेट को कहा था कि मैं लिजी के लिए कुछ अच्छी बातें आपको लेटर में लिख कर दूंगा। हमें ये यहाँ पे ये भी पता चला है कि लिजी उनकी दूसरे नंबर वाली डॉटर है। We are not in a way to know that Mister Bingley likes, said her mother. अब मिसिस बेनेट कहती हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि मिस्टर बिंगले इसको पसंद करते हैं या नहीं पसंद करते। रिजेंटफुली, वो कुछ नाराज होके ये बोलती हैं। रिजेंटफुली का मतलब है बच्चों angrily. Since we are not to visit, क्योंकि हम तो उसको मिलने जा ही नहीं रहे। जब हम मिस्टर बिंगले को मिलने जा ही नहीं रहे तो वो हैट को कैसे लाइक करेंगे। But you forget mama, said Elizabeth. अब एलिजाबेथ बोलती हैं पर आप भूल रही हैं मामा। अब यहाँ पे बच्चों आप एक वर्ड को देखें, मामा। अगर आप jane austen के बाकी novel जो उन्होंने लिखे हैं उनको भी पढ़ें तो आप हमेशा पापा मामा ये वाले वर्ड्स लिखे हुए पाएंगे, कहीं भी आपको डैड या मॉम लिखा हुआ नहीं मिलेगा। That we shall meet him at the assemblies and that Mrs Long has promised to introduce him. अब एलिजाबेथ कहती हैं कि मामा हम उसको मिल ही लेंगे असेंबली में, और वहाँ पे मिसिज लॉन्ग ने हमें ये प्रॉमिस किया है, ये हमें वचन दिया है कि वो मिस्टर बिंगले को हमसे इंट्रोड्यूस करवाएंगी। अब यहाँ पे मिसिज लॉन्ग जो एक कैरेक्टर है बच्चों, इसका नाम chapter वन में भी आया था, जब मिसिज बेनेट ने मिस्टर बेनेट को कहा था कि मिसिज लॉन्ग नेदरफील्ड पार्क जाकर देख के आई हैं कि वहाँ पे एक नया young person with large fortune रहने आया है। उसी करेक्टर मिसिज लॉन्ग की बात एलिजाबेथ भी कर रही हैं।
यहाँ पे एक और वर्ड की तरफ आपका ध्यान जाना चाहिए, वो है असेंबलीज। असेंबलीज का मतलब है बच्चों यहाँ पे पब्लिक बॉल। तो उन दिनों बच्चों आस पड़ोस के लोग होते थे, वो आपस में कुछ कंट्रीब्यूशन करके एक छोटा सा फंक्शन अरेंज करते थे। वहाँ पे यंग बॉयज़ और गर्ल्स डांस करते थे, एक दूसरे से मिलते थे, बातें करते थे, सभी लोग आपस में बातें करते थे, तो उसको ये असेंबलीज कहा जाता है। और ये उस समय दो तरह की होती थी, एक प्राइवेट बॉल्स होती थी और एक पब्लिक बॉल्स होती थी। प्राइवेट बॉल्स अमीर लोग करते थे, लेकिन जो बेनेट फैमिली या उस तरह के परिवार हैं उनकी ये पब्लिक बॉल्स होती थी और हर कोई उसमें इनवाइटेड होता था। ये महीने में एक या दो बार होती थी। I do not believe Mrs Long will do any such thing. अब मिसेस बेनेट बोलती हैं कि मुझे नहीं लगता कि मिसेस लॉन्ग ऐसा कुछ करेंगी। She has two nieces of her own. उसकी तो अपनी दो भतीजियां हैं। She is a selfish hypocritical woman and I have no opinion of her. वो एक खुदगर्ज और बनावटी लेडी है, मेरा उसके बारे में कोई अच्छा विचार नहीं है। यहाँ पे बच्चों एक इडियम आया है to have no opinion of somebody. कई बार to have low opinion of somebody भी होता है। इसका मतलब होता है कि जब आप किसी पर्सन के बारे में अच्छे विचार ना रखें तब आप टू हैव लो ओपिनियन या to have no opinion of somebody ऐसा बोलते हैं। No more have I said Mister Bennet. अब मिस्टर बेनेट बोलते हैं कि मेरा भी मिसेस लॉन्ग के बारे में अच्छा विचार नहीं है। And I am glad to find that you do not depend on her serving you. और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आपको उसकी ज़रूरत नहीं है। अब आपको जैसे बच्चों पता है कि मिस्टर बेनेट हमेशा टीज़ करता है मिसेस बेनेट को, ये हमने chapter वन में कई बार देखा है। यहाँ पर भी वो यही काम कर रहा है। तो वो यही कहना चाह रहा है कि बहुत अच्छा हुआ कि मिसेस लॉन्ग आपको इंट्रोड्यूस नहीं करेंगी मिस्टर बिंगले से, आपको उसकी ज़रूरत नहीं है, because she is a selfish and hypocritical woman. ये ऐसा मैं भी मानता हूँ। Mrs Bennet deigned not to make any reply. अब मिसेस बेनेट इसका उत्तर नहीं देना चाहती। यहाँ पे एक वर्ड आया बच्चों डेन। डेन का मतलब होता है टू डू समथिंग लो। कोई जब आप ऐसा काम करें जो आपके लेवल का नहीं हो, आपके लेवल से नीचे हो, तब हम ये डेन वाला वर्ड यूज़ करते हैं। अब मिस्टर बेनेट नहीं चाहती कि वो उसका जवाब दें, but unable to contain herself, लेकिन वो अपने आप को कंट्रोल भी नहीं रख सकती। कंटेन का मतलब यहाँ पे कंट्रोल से है बच्चों, क्योंकि उसको इस बात का क्रोध तो है कि उसके husband mister Bennet mister Bingley से मिलने नहीं जा रहे। तो फिर वो क्या करती है, began scolding one of her daughters. तो वो अपनी एक लड़की को स्कोल्ड करना, झिड़कना, डांटना शुरू कर देती है। स्कोल्ड का मतलब होता है बच्चों रिब्यूक, डांट लगानी। Don't keep coughing so Kitty, Kitty आप इस तरह ना खांसो। फॉर हेवन सेक, परमात्मा के वास्ते, have a little compassion on my nerves, मेरी बुरी हालत का ध्यान करो। You tear them to pieces, आप मुझे तंग कर रहे हो, आप मेरी हालत को बिगाड़ रहे हो।
तो इस लाइन में वो एक लड़की को संबोधित कर रही हैं, उस लड़की का नाम है किटी। तो अब हमें ये पता चल चुका है बच्चों कि उनकी फोर्थ डॉटर का नाम किटी है। हम ऑलरेडी तीन डॉटर्स का नाम जानते हैं, जिसमें से एक लिजी है, दूसरी लिडिया है, तीसरी जेन है और फोर्थ किटी है। यहाँ पे एक वर्ड आया है कंपैशन। कंपैशन का मतलब होती है दया। Kitty has no discretion in her coughs said her father. अब उसके फादर बोलते हैं, मिस्टर बेनेट बोलते हैं कि किटी बेमतलब से नहीं खांसती, she times them ill, उसके खांसने का समय गलत होता है। अब यहाँ पे फिर मिस्टर बेनेट अपनी आदत के मुताबिक किटी को भी टीज कर रहे हैं। अगर किसी पर्सन को खांसी आ रही है तो वो खांसेगा ही, तो उसने टाइम को नहीं देखना। लेकिन यहाँ पे मिस्टर बेनेट ये कह रहे हैं कि किटी हमेशा गलत टाइम पे खांस देती है। I do not cough for my own amusement replied Kitty fretfully. Fretfully मतलब एंग्रीली। किटी रिप्लाई करती है, आंसर देती है कि मैं इंजॉयमेंट के लिए नहीं खांसती। तो यहाँ पे किटी भी अपने फादर के मजाक को सहन नहीं कर पाई। किटी कुछ कुछ अपनी मदर की तरह है, ये आने वाले novel में हम और ज़्यादा अच्छी तरह से पता करेंगे। When is your next ball to be Lizzie? अब लिजी से पूछा जाता है कि नेक्स्ट बॉल कब है। तो बॉल का मतलब यहाँ पे बच्चों वही पब्लिक बॉल जो मैंने आपको बताई है। Ball it's a type of dance party, इसको आप खेलने वाली बॉल से मत लीजिएगा, ये एक डांस पार्टी है, पब्लिक बॉल, जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया है। तो अब लिजी से ये पूछा जाता है कि नेक्स्ट बॉल कब है। अब लिजी आंसर देती है टुमारो फोर्टनाइट, ये कल होने जा रही है जो कि फोर्टनाइटली होगी। फोर्टनाइट बच्चों फोर्टीन नाइट्स दो वर्ड से बना है। फोर्टीन नाइट्स को जब हम मिला देते हैं, एक वर्ड बनाते हैं, तो ये फोर्टनाइट बन जाता है। Eh so it is cried her mother. अब उसकी मदर मिसेस बेनेट कहती हैं अच्छा, and Mrs Long does not come back till the day before. तो मिसेस लॉन्ग तो एक दिन पहले नहीं आ पाएगी, मतलब अगर कल फोर्टनाइटली पब्लिक बॉल होने जा रही है तो वो आज तो नहीं आ पाएगी। It will be impossible for her to introduce him. तो मिसेस लॉन्ग के लिए तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगी कि वो हमें मिस्टर बिंगले से इंट्रोड्यूस करवाएं। हिम यहाँ पे मिस्टर बिंगले को कहा जा रहा है। और she will not know him herself, क्योंकि वो तो खुद भी मिस्टर बिंगले को नहीं जानती होगी। अब उन दिनों में बच्चों ये कस्टम होता था कि अगर कोई पर्सन किसी पर्सन को जानता है तो वो नए पर्सन को पुराने अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इंट्रोड्यूस करवाता है। तो मिसेस बेनेट यही बात मिसेस लॉन्ग के लिए कह रही हैं। Then my dear you may have the advantage of your friend and introduce Mister Bingley to her. अब मिस्टर बेनेट बोलते हैं अपनी वाइफ को कि फिर तो आपको फ़ायदा है कि आप अपनी फ्रेंड को मिस्टर बिंगले से खुद इंट्रोड्यूस करवाएँ, क्योंकि आप पहले मिस्टर बिंगले को मिल लेंगी तो आप मिसिज लॉन्ग को मिस्टर बिंगले से इंट्रोड्यूस करवा सकती हैं तो ये आपको फ़ायदा है। Impossible Mister Bennet impossible when I am not acquainted with him myself how can you be so teasing अब मिसिज बेनेट बोलती हैं कि इम्पॉसिबल ये तो हो ही नहीं सकता। फिर वो बोलती है, हो ही नहीं सकता। जब मैं खुद ही मिस्टर बिंगले को नहीं जानती एक्वेंटेड विद तो मैं मिसिज लॉन्ग को मिस्टर बिंगले के साथ कैसे इंट्रोड्यूस करवा सकती हूँ? आप क्यों मुझे इतना परेशान कर रहे हो? टीजिंग मीन परेशान करना।
स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं novel के जिस भी chapter को आपके साथ डिस्कस करता हूँ, तब मैं उस chapter के टेक्स्ट को समझाने के बाद उस टेक्स्ट के बेस पे एक quiz आपके साथ हमेशा शेयर करता हूँ। उस quiz में मैं वो सारे questions इंक्लूड करता हूँ जो questions आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, जैसे true false, fill in the blanks, one word answer और करेक्ट द राइट ऑप्शन। और ये quiz आपकी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद होता है। इस quiz का लिंक जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने उसको एनसर्कल किया है। जैसे ही आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हो, आप सीधे quiz पे पहुंच जाते हैं, जहां पर आपको ये सारे questions मिल जाते हैं। स्टूडेंट्स, आपने ये सभी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और quiz को सबमिट करना है। ऐसा करने से आपकी एग्जामिनेशन की तैयारी बहुत अच्छी तो होगी ही, और साथ ही आपको novel की भी अच्छी समझ आएगी। बिल्कुल इसी तरह के quiz मैंने आपके लिए हर chapter के बाद तैयार किए हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सारे ये quiz सबमिट करोगे। मैं इसकी फीडबैक आपको साथ ही साथ प्रोवाइड करता हूं। तो स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि मैंने जितने भी quiz तैयार किए हैं वो आप सभी सबमिट करोगे, और जो आने वाले quiz हैं वो भी आप साथ ही साथ सबमिट करते जाएंगे। ऐसा करने से आप अपने आप को एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी तरह तैयार कर पाएंगे।
आई ऑनर योर सर्कमस्पेक्शन. चलो आप मिसिज लॉन्ग को मिस्टर बिंगले के साथ इंट्रोड्यूस नहीं करवाना चाहते तो मैं मान लेता हूँ। यहाँ पे वर्ड आया है जी सर्कमस्पेक्शन, इसका मतलब होता है अनविलिंग टू टेक रिस्क। तो किस बात की बात हो रही है जी, कौन से रिस्क वाली बात हो रही है? ये इंट्रोड्यूस करवाने वाली बात हो रही है। A fortnight's acquaintance is certainly very little. सिर्फ फोर्टनाइट की किसी से जान पहचान हो जाए ये बहुत थोड़ी होती है, पंद्रह दिनों की जान पहचान ज़्यादा नहीं होती। One can not know what a man really is by the end of a fortnight. पंद्रह दिनों के बाद हमें नहीं पता होता कि एक इंसान किस तरह का होता है। But if we do not venture somebody else will. लेकिन हम ये जोखिम नहीं उठाएंगे तो कोई और उठा लेगा। वेंचर का मतलब होता है डिफ़िकल्ट टास्क, मुश्किल काम। And after all Mrs Long and her nieces must stand their chance. और मिसिज लॉन्ग और उसकी भतीजियों को भी तो मौका मिलना चाहिए। यहाँ पे एक इडियम आता है बच्चों, टू स्टैंड द चांस. तो इसका मतलब होता है जब किसी को मौका मिलने वाली बात होती है वहाँ पे ये वाला हम इडियम यूज़ करते हैं। And therefore as she will think it an act of kindness if you decline the office I will take it on myself. क्योंकि ये मिसिज लॉन्ग के लिए एक एक्ट ऑफ काइंडनेस वाली बात होगी, मतलब एक किसी का भला करने वाली बात होगी। अगर ये आप इंट्रोडक्शन वाला काम नहीं करेंगी तो ये काम मैं खुद करके आऊँ। अब यहाँ पे ऑफिस का मतलब किसी दफ्तर से नहीं है बच्चों, ऑफिस का मतलब इंट्रोडक्शन से है। और वो इंट्रोडक्शन कौन सी है जी? मिस्टर बिंगले के साथ। यहाँ पे शी का मतलब मिसिज लॉन्ग से है। इस पूरे पैराग्राफ में मिस्टर बेनेट खुल के नहीं बता रहे कि वो ऑलरेडी मिस्टर बिंगले को जाकर मिल आए हैं। वो अब भी अपनी वाइफ और डॉटर्स को टीज कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अगर आप मिसिज लॉन्ग को इंट्रोड्यूस मिस्टर बिंगले के साथ नहीं कराएंगी तो ये भलाई का काम मैं करूंगा। The girls stared at their father. अब जब मिस्टर बेनेट ये कहते हैं कि कि मिसिज लॉन्ग की भतीजियों को भी चांस मिलना चाहिए मिस्टर बिंगले के साथ मैरिज करवाने के लिए, तब मिस्टर बेनेट की अपनी लड़कियां बड़ी घूर के उसको देखती हैं। Mrs Bennet said only, Mrs Bennet सिर्फ ये बोलती हैं, नॉनसेंस नॉनसेंस, बेकार की बातें बेकार की बातें। What can be the meaning of that emphatic exclamation cried he. अब मिस्टर बेनेट थोड़ा जोर देके बोलते हैं कि आप इतना जो हैरान होके मुझे देख रहे हो और नॉनसेंस नॉनसेंस बोल रहे हो, इसका क्या मतलब है? एम्फेटिक एक्सक्लेमेशन का मतलब होता है कि जब कोई जोर लगा के कोई हैरानी से कुछ बोलता है तब ये हम वर्ड्स यूज़ करते हैं। एम्फेटिक यहाँ पे हम फोर्सफुली को कह सकते हैं। Do you consider the forms of introduction and the stress that is laid on them as nonsense? क्या आप इंट्रोडक्शन वाली बात को नॉनसेंस बोलोगे? और इंट्रोडक्शन में तो इतना ज़्यादा स्ट्रेस होता है। मिस्टर बेनेट ये कहना चाह रहे हैं कि जब हम किसी नए पर्सन के साथ अपने फ्रेंड्स को इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो ये एक स्ट्रेस वाला काम होता है, आप इसे नॉनसेंस कह रहे हो। I can not quite agree with you there, मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ। What say you Mary, Mary आप क्या कहती हो? For you are a young lady of deep reflection, क्योंकि आप एक नौजवान लड़की हो और आप में डीप रिफ्लेक्शन है। डीप रिफ्लेक्शन का मतलब होता है बच्चों एक ऐसा इंसान जो बहुत ही डिटेल्स में जाए, हम डीप रिफ्लेक्शन को इन डिटेल्स कह सकते हैं। तो यहाँ पे हमें बच्चों पांचवी लड़की का नाम भी मिल गया है, और उसका नाम है मैरी। तो पांचों लड़कियों के नाम हमें ज्ञात हैं, Jane, Lizzie, Lydia, Kitty and Mary. And read great books and make extracts. मुझे पता है कि आप बहुत किताबें पढ़ती हो और उसके नोट्स भी बनाती हो। मेक एक्सट्रैक्ट्स का मतलब होता है to make notes. Mary wish to say something very sensible but knew not how. अब मैरी बहुत ही अच्छी बात बोलना चाहती है, कोई बड़ी अकल वाली बात, सेंसिबल, लेकिन वो नहीं जानती कि मैं कैसे कहूँ। While Mary is adjusting her ideas, he continued, let us return to Mr. Bingley. अब मिस्टर बेनेट फिर बोलते हैं, वो टीज कर रहे हैं कि मैरी तो अभी सोच रही है अपने आइडियाज़ को, तो हम मिस्टर बिंगले की बात दोबारा करते हैं। I am sick of Mr. Bingley, cried his wife. अब मिसेस बेनेट बोलती हैं, जोर लगा के बोलती हैं कि मुझे तो मिस्टर बिंगले ने परेशान कर दिया है। To be sick of somebody का मतलब होता है किसी से परेशान हो जाना। ये एक इडियम है, इसको ऐसे ही यूज किया जाता है। I am sorry to hear that, but why didn't you tell me so before? मुझे बड़ा बुरा लगा ये सुन के कि आप मिस्टर बिंगले से परेशान हो गई हैं, पर आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? ये मिस्टर बेनेट बोल रहे हैं। If I had known as much this morning, अगर मुझे सुबह पता होता कि आप मिस्टर बिंगले से इतनी परेशान हैं, I certainly would not have called on him, तो मैं उसे मिलने ना जाता। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जाके मिस्टर बेनेट सभी को बता रहे हैं कि मैं मिस्टर बिंगले से सुबह जाके मिल आया हूँ। यहाँ पे कॉल ऑन का मतलब है visit. It is very unlucky, तो ये तो बड़ी बुरी बात हो गई। But as I have actually paid the visit, परंतु क्योंकि अब मैं उसको मिल आया हूँ, we can not escape the acquaintance now, अब तो हमारी जान पहचान हो गई है उससे, तो हम इससे भाग नहीं सकते। तो जैसा कि बच्चों हमने शुरू में ये पढ़ा था कि मिस्टर बिंगले से मिस्टर बेनेट जाके मिल आए हैं, लेकिन वो किस तरीके से अपने परिवार को इसके बारे में डिस्क्लोज करते हैं, तो आप देख सकते हैं कि उन्होंने कितनी टीज करके सभी को मजाक करके अब जाके वो बता रहे हैं कि मैं तो मिस्टर बिंगले को जाके सुबह मिल आया हूँ। The astonishment of the ladies was just what he wished. Astonishment का मतलब होता है बच्चों सरप्राइज। तो सभी लेडीज की जो हैरानी थी वो तो होनी ही थी और बिल्कुल वैसी ही थी जो उसने मिस्टर बेनेट ने सोची थी। यहाँ पे ही का मतलब मिस्टर बेनेट से है। That of Mrs Bennet perhaps surpassing the rest, और सभी से ज़्यादा सरप्राइज हैरान कौन हुआ? मिसेस बेनेट हुई। Though when the first tumult of joy was over, she began to declare that it was what she had expected all the while. तो अब सभी खुश थे। तो फर्स्ट ट्यूमल्ट, ट्यूमल्ट का मतलब होता है बच्चों कंफ्यूजन। तो वहाँ पे एक तरह की कंफ्यूजन सी फैली हुई थी, लेकिन अब क्योंकि कंफ्यूजन दूर हो गई और सभी खुश थे, तो उसने ये डिक्लेयर कर दिया मिसेस बेनेट ने कि मैं तो यही सोच रही थी कि ऐसा हो जाए, और ऐसा मिस्टर बेनेट ने कर दिया है कि वो मिस्टर बिंगले से जाके मिल आए हैं।
How good it was in you my dear Mr Bennet अब मिसेस बेनेट मिस्टर बेनेट को बोलती हैं कि आप कितने अच्छे हो, आपने कितना अच्छा काम किया है but I knew I should persuade you at last पर मुझे पता है कि ये काम करवाने के लिए मैंने आपको तैयार किया। परसुएड का मतलब होता है बच्चों कि जब हम किसी को बहुत ज़्यादा कहते हैं कोई काम करने के लिए, तब ये वर्ड यूज़ होता है। I am sure you loved your girls too well to neglect such an acquaintance मुझे पता है, पक्का पता है कि आप भी अपनी लड़कियों को प्यार करते हो, क्योंकि आप उनके लिए ये जान पहचान छोड़ नहीं सकते थे। Well how pleased I am मैं बहुत खुश हूँ and it is such a good joke पर आपने हमारे साथ मजाक किया और ये बहुत ही बढ़िया मजाक था that you should have gone this morning और वो मजाक कौन सा था कि आप मॉर्निंग मिस्टर बिंगली को जाके मिल के आए हो and never said a word about it till now और आपने हमको अपनी विजिट के बारे में बताया तक नहीं। Now Kitty you may cough as much as you choose said Mr Bennet अब मिस्टर बेनेट कहते हैं कि किटी अब आप जितना खांसना चाहते हो खांस सकते हो। एक बार फिर मिस्टर बेनेट किटी को टीज कर रहे हैं। एंड एज ही स्पोक जैसे ही उसने ये शब्द बोले ही लेफ़्ट द रूम वो रूम छोड़ के चले गए। Fatigued with the raptures of his wife क्योंकि उनकी वाइफ बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी और उसकी खुशी के कारण मिस्टर बेनेट थोड़े फटीग्ड हो गए मतलब टायर्ड हो गए और थक गए वो। फटीग का मतलब है बच्चों टायर्ड। रैप्चर्स का मतलब होता है बच्चों feeling of great happiness feeling of extreme joy जब कोई पर्सन बहुत ज़्यादा खुश हो जाए, ज़रूरत से ज़्यादा, तब हम रैप्चर्स वर्ड यूज़ करते हैं। What an excellent father you have girls said she तो मिसिस बेनेट कहती हैं कि लड़कियों, आपके फादर कितने अच्छे हैं। देखो, पहले वो फादर को नॉनसेंस नॉनसेंस कह रही थी, लेकिन अब वो कह रही हैं कि कितने अच्छे हैं। When the door was shut और ये बात मिसेस बेनेट ने उस समय बोली जब मिस्टर बेनेट रूम छोड़ के चले गए थे और उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया था। I do not know how you will ever make him amends for his kindness मुझे नहीं पता कि आप अपने फादर की जो ये काइंडनेस है, इतना बढ़िया उन्होंने काम किया है, इसकी भरपाई आप कैसे करोगे? टू मेक अमेंड एक बच्चों इडियम होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ की भरपाई करना। शायद यहाँ पे मिसेस बेनेट ये कहना चाह रही है कि मिस्टर बेनेट अब मिस्टर बिंगले के साथ हमारी फैमिली की जान पहचान तो करवाए, लेकिन अब आगे आपने काम करना है अपना मतलब कि आप में से किसी की शादी उससे हो जाए, इस बात की तरफ़ मिसेस बेनेट इशारा कर रही हैं। और me either for that matter इस बढ़िया काम में मैं भी शामिल हूँ। At our time of life it is not so pleasant हमारे समय में ये इतना खुशगवार नहीं होता था। आई कैन टेल यू मैं आपको बता दूँ to be making new acquaintance every day रोज़ रोज़ अगर हम नई जान पहचान किसी से करें तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। But for your sakes we would do anything लेकिन आप सभी के लिए हम कुछ भी करेंगे। अब वो वी पे आ गई हैं। वी का मतलब मिस्टर बेनेट और मिसेस बेनेट।
और यूअर का मतलब यहाँ पे वो अपनी लड़कियों के बारे में बात कर रही हैं कि आपकी शादी के लिए हम किसी भी पर्सन के साथ जान पहचान करेंगे, हालाँकि ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। Lydia my love though you are the youngest I dare say Mr Bingley will dance with you at the next ball. तो वो लिडिया की तरफ़ इशारा करके कहती हैं, जो कि सबसे छोटी लड़की है। यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है बच्चों कि उन पाँचों लड़कियों में से सबसे यंगेस्ट, सबसे छोटी कौन है? लिडिया। तो मिसेस बेनेट लिडिया को कहती हैं कि मुझे लगता है कि पार्टी में मिस्टर बिंगले तुम्हारे साथ ही डांस करेंगे। नेक्स्ट बॉल मतलब जो कल पार्टी होने जा रही है। ओ सेड लिडिया स्टाउटली। अब लिडिया थोड़ा बोल्ड होके बोलती है, बड़ा निडर होके, बिना किसी डर से वो बोलती है। स्टाउटली का मतलब होता है बच्चों बोल्डली, बिना डर से। I am not afraid, मुझे कोई डर नहीं है। For though I am the youngest, क्या हुआ, मैं सबसे छोटी हूँ। I am the tallest, मैं सबसे लंबे कद की भी हूँ। तो यहाँ पे बच्चों मैं बताना चाहूँगा कि लिडिया हालाँकि पाँचों बहनों में सबसे छोटी है, लेकिन कुछ लड़कियाँ जल्दी ग्रो कर जाती हैं और वो बड़ी लगने लगती हैं, तो लिडिया उन जैसी लड़कियों में से ही है। स्टूडेंट्स आप याद करो, फर्स्ट chapter में मिसिस बेनेट ने लिडिया के बारे में कहा था कि वो बहुत ही गुड ह्यूमर्ड गर्ल है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा लिडिया के बारे में पता चल गया कि उसका ह्यूमर कितना अच्छा है। The rest of the evening was spent in conjecturing how soon he would return Mr. Bennet's visit and determining when they should ask him to dinner. अब मिस्टर बेनेट तो सोने के लिए चले गए थे, तो अब रूम में तो मिसिस बेनेट और उसकी पांच लड़कियां बैठी हैं, तो उन सभी की जो शाम है वो इस कंजेक्चरिंग में बीत गई। कंजेक्चरिंग का मतलब गैसिंग, जब हम कोई गैस वगैरह करते हैं कि ऐसा होगा ऐसा होगा, तो इस गैसिंग में बीत गई कि मिस्टर बेनेट हमारे पास रिटर्न विजिट कब देने आएंगे। तो स्टूडेंट्स मैं बताना चाहूँगा कि उन दिनों ये एक कस्टम था कि अगर आप किसी को मिलने जाते हो तो बदले में वो भी आपको मिलने आता है और उसको ये हफ्ते के बीच बीच में, एक वीक के बीच बीच में करना पड़ता था। तो उसी के बारे में वो गेस वर्क कर रही हैं कि मिस्टर बेनेट हमें अब मिलने कब आएंगे। और उन्होंने ये भी सोचने में लगा दिया कि अगर अब वो आए कि हम उसको डिनर के लिए कब कहें। तो इन दो बातों के सोचने में उन्होंने सारी शाम लगा दी। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हमारा chapter टू की कॉम्प्रिहेंसिव explanation और analysis ख़त्म होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारा टेक्स्ट समझ आ गया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैंने इसी chapter टू के टेस्ट के ऊपर एक ऑनलाइन quiz आपके लिए बनाया हुआ है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस लिंक पे जाके इस quiz को ज़रूर सबमिट करें। इससे आपकी एग्जामिनेशन की भी तैयारी होगी और आपको ये chapter टू का टेक्स्ट और अच्छी तरह समझ आएगा। वीडियो के एंड में मैं आपको स्क्रीन के ऊपर मेरे द्वारा बनाए हुए और बहुत सारे वीडियोस के लिंक भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी novel की स्टडी कंटिन्यू करेंगे। फिर मिलते हैं जी, धन्यवाद।